कोरोना वरस वैक्सीन की उपलब्धता को लेकर भले ही कोई स्पष्ट तारीख ना दी गई हो लेकिन वैक्सीन लगाने की तैयारियां जोर उपर हैं ब्रिटेन में अस्पतालों को अगले तीन हफतों के भीतर वैक्सीन रोल आउट करने की तैयारी करने को कहा गया है बिटिश अखबार दम मेल के मुताबिक पिछले हफ़ते एक मीटिंग में कहा गया कि यह महीना खत्म होने से पहले वैक्सीन का डिस्रिबूशन किया जा सकता है शुरुआत में वैक्सीन केर होम रेजिडेंट्स असे साल से ज्यादा उम्र के लोगों और फ्रन्ट लाइन वरकर्स को दी जाएगी अख़बार ने सूत्रों के हवाले से लिखा कि वैक्सीन दो डोज में दी जाएगी तीन से चार हफ़तों के अंतर पर वैक्सीन कहां कहां दी जाएगी उसकी लिस्ट तयार की जा चुकी है यूके की सरकार ने 6 अलग अलग वैक्सीन निर्माता कंपनियों से 35 करोड डोस की डील की है इन में से दो वैक्सीन सबसे आगे है आक्सफर्ड और एस्टराजेनिका की वैक्सीन और फाइजर बायो एंटेक की वैक्सीन पिछले हफते यूके की वैक्सिन टास्क फोर्स की चीफ केट बिंगम ने कहा था कि रेगुलेटर्स वैक्सिन को सेफ घोशित करते हैं तो वह साल के अंध तक उपलब्ध हो सकती है